हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ टमाटर और आलू की सब्ज़ी। ये एकदम से टेस्टी और झटपट बनकर तैयार होगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। इसे आप पूरी, चावल, रोटी जिसके साथ आपकी मर्जी हो खाइए और एक भंडारे वाला टेस्ट आएगा। तो चलिए बनाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर पाँच उबले हुए आलू लेंगे। इसको हम रफली मैश करेंगे, मोटा मोटा ही कर लेना है, ज़्यादा बारीक मत करना क्योंकि इस सब्जी में मोटे पीसेस आलू के रहने चाहिए जो अच्छे लगते हैं खाने में। तो इसी तरह से हम सारे आलू है मैश कर लेंगे और इसको हम तड़का लगाने के लिए चलते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच जो बड़ी होती कड़छी भी बोलते जिसको हम, वो भर के सरसों का तेल लिया। अगर आप चाहे तो इसे व्रत वगैरह के लिए बना रहे हो तो इसमें आप घी भी यूज़ कर सकते हैं। और आधा चम्मच इसमें जैसे ही गर्म होगा हम जीरा का डाल देंगे, आधा चम्मच राई और एक चम्मच ये मैंने साबुत धनिया को थोड़ा दरदरा ही कूट लिया है, ये इस डाला है। और दो तीन हरी मिर्च को इस तरह लंबा लंबा कट करके डालेंगे। और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर गैस जैसे ही तेल गर्म होगा मीडियम कर लेंगे। और एक इंच अदरक का टुकड़ा यहाँ पर मैंने कूट करके लिया है। जैसे ये सारे मसाले हमारे हो जाएंगे, यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं, उनको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है और इनको हम अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करेंगे। और यहाँ पर अब हम मसाले ऐड करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आधी चम्मच जो हल्दी की ऐड की है, एक चम्मच यहाँ पर मैंने नमक का डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे सब्जी के साथ, क्योंकि नमक डालने से टमाटर जो है जल्दी पक जाते हैं। और आधा चम्मच यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च डाला है, ये सिर्फ कलर के लिए यूज़ करेंगे हम, इससे सब्जी का कलर जो है अच्छा आएगा। यहाँ पर हम टमाटर और मसालों को एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक करके पकने देंगे। जैसे ही एक मिनट होगा हम हमारे जो मसाले हैं उनको चेक करते हैं और देखिए एक मिनट बाद ये जो है तेल अलग हो गया है मसालों से, टमाटर और जो मसाले अच्छे से पक चुके हैं। इसमें अब हम जो हमारे आलू मैश किए हुए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम मसाले से अच्छे से मिक्स करेंगे। और जैसे ही ये सब मिक्स हो जाएंगे इसमें हम पानी ऐड करेंगे। आप जैसा भी पानी डालना चाहे, ज़्यादा कम ग्रेवी रखना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। मैं सिर्फ यहाँ पर एक गिलास पानी का यूज़ करूँगी क्योंकि ये ग्रेवी जो है वैसे ही गाढ़ी हो जाएगी थोड़ी देर के बाद। तो इसको हम अच्छे से पानी में मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला ऐड किया है, ये आधा चम्मच, आधा चम्मच ही यहाँ पर गरम मसाला ऐड करूँगी। अगर आप टमाटर नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह पर आप एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल सकते हैं, जिससे कि इसमें खट्टापन आएगा। और यहाँ पर थोड़ी सी एक चम्मच के करीब यहाँ पर कसूरी मेथी है, मैंने कस क्रश करके डाल दी है। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम सब्जी को चार पाँच मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर मीडियम रखेंगे। और चार पाँच मिनट बाद हम चेक करते हैं हमारी सब्जी जो है पक गई है। देखिए अच्छे से इससे तेल जो है अलग हो गया है। और देखिए कितना अच्छे से ग्रेवी जो है हमारी गाढ़ी हो गई है। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे और इसे आप अलग से एक बाउल में निकाल लीजिए और सर्व कीजिए और शेयर कीजिए मेरे साथ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाइए जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बाय।